एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे channel P K Mantra English classes पर। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त Prabhat Kumar Singh, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं summary in English Indian civilization and culture. हाँ, तो आपको बता दूं ये जो है आ, वो एक chapter है, एक prose पीस है Bihar Board के class 12 के लिए। तो इसको मैं यहाँ पर इसकी एक ये short summary है, English summary है। बाकी इससे पहले मैंने ऑलरेडी इसका Hinglish summary का वीडियो बना दिया हुआ है। English means Hindi plus English. ये तो है आपको, आपको एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्ज़ाम में फाइव मार्क्स के समरी लिखने रहते हैं उसके लिए। बाकी ऑब्जेक्टिव्स के लिए आपको वो हमारा Hinglish यानी Hindi प्लस English जो है, क्योंकि प्योर Hindi भी कठिन होता है उसको याद करना, प्योर English समझने में प्रॉब्लम होती है, तो इसलिए मैंने उसको और डिटेल में कर दिया हुआ है। तो वो, वो, वो उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में है, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी है, उसे आप देखना ना भूलें। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो ये short summary आपके एग्जाम के लिए, Indian civilization and culture is a didactic essay. Essay मैं अपने वीडियोज़ में बताता रहता हूँ, पहले भी बता चुका हूँ। एक बार यदि आप पहली बार आए होंगे तो मैं बता दूँ, एसे दो प्रकार के होते हैं। ठीक उस वैसे ही जैसे कि आपको डॉक्टर दो प्रकार के होते हैं। कैसे? मतलब दो मीन्स होते बहुत प्रकार के, मेनली दो, फिर उनके भेद, जैसे ना ना किसी चीज़ के एक भेद हो गए, टेंस के तीन भेद हो गए, present tense, past tense, future tense, फिर उन प्रेजेंट के भी चार होते हैं, वो अलग बात है। तो आपने सुना होगा नाम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। इसके अलावा आपने सुना होगा doctor A P J Abdul Kalam, जो हमारे महान वैज्ञानिक और राष्ट्रपति। आपने अभी डॉक्टर मनमोहन सिंह प्रधानमंत्री थे, उनका भी नाम सुना होगा। अब ये किस चीज़ के डॉक्टर थे? दांत के, नाक के, आँख के, कान के, तो इनमें से कोई भी नहीं। तो डॉक्टर दो प्रकार के जो मैं कह रहा था, वो एक होता है आपको, है ना, वो होता है एकेडमिक डॉक्टर और एक होता है मेडिकल फील्ड का डॉक्टर। तो मेडिकल फील्ड में फिर अब दूसरे नंबर में उसके बहुत सारे हो जाएंगे, सर्जन हैं, वो फिजिशियन हैं और भी ना जाने कितने। लेकिन ये एकेडमिक एक होते हैं, वो होते हैं जो पीएचडी करते हैं, या कई बार यूनिवर्सिटीज़ उनको जो है मानद उपाधि डॉक्टरेट की देती है, यानी पीएचडी जो करेगा उसके नाम के पहले डॉक्टर लगेगा, वो एकेडमिक। ठीक उसी प्रकार से इससे दो प्रकार के होते हैं, एक जो आप दकाऊ पे ऐसे लिखते हैं या ऐसे किसी भी चीज़ों पर जो भी आप लिखते हैं, महंगाई पे, किसी चीज़ पे वो, लेकिन ये जो है वो हमारा लिटरेरी एसे है। तो यहाँ पर यही कह रहा है, अच्छा लिटरेरी में भी डिडैक्टिक है, है ना, शिक्षाप्रद है। Mahatma Gandhi जी ने इसे लिखा है। It is an extract from Gandhi ji's autobiography, यानी आत्मकथा। पहली बात, ये एक्सट्रैक्ट माने अंश, अंश एक्सट्रैक्ट वो होता है जैसे कोई बड़ा चीज़ है उसमें से उसका एक छोटा सा हिस्सा लिया गया, वो एक्सट्रैक्ट कहलाएगा। और कहाँ से लिया गया? तो गांधी जी की आत्मकथा से। अब ये बहुत सारे लोगों को आत्मकथा और जीवनी तो Hindi में तो फिर भी होती है, English में लोगों को <coughs> <coughs> सॉरी, बायोग्राफी और ऑटोबायोग्राफी में कन्फ्यूज़न हो जाता है, तो मैं आपके कन्फ्यूज़न को दूर कर देता हूँ। बायोग्राफी जो हुआ वो हुआ किसी के बारे में लिखना, जीवनी, किसी के जीवन के बारे में लिखना, वो बायोग्राफी है। लेकिन जब ये ऑटोबायोग्राफी आ गया, इसका मतलब होता है आत्मकथा। अब आत्मकथा के बारे में लोग थोड़े कन्फ्यूज़न कुछ लोग होते हैं, यदि आप उनमें से एक हैं तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि आत्मकथा की अपने बारे में लिखते हैं, उनको ये लगता है नहीं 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 ठीक है वो भी होते हैं, बट उसके अलावे उसके अलावे आ, जो आप किसी को कुछ मान करके यदि चलते हैं, कुछ मान करके यदि लिखते हैं, जैसे कि आप हिंदी की एक दो कविता में बोल देता हूँ, हवा हूँ हवा में बसंती हवा हूँ, जिधर चाहती हूँ उधर घूमती हो। अब बताइए भैया, हवा तो ये बोलेगा नहीं, इसे किसी कवि ने आत्मकथा के रूप में लिखा। एक और कविता याद आ जाती है, पुष्प की अभिलाषा चाह नहीं मैं सुरबाला के गहनों में गूँथा जाऊँ, चाह नहीं मैं प्रेमी माला में गुंथ बिंद प्यारी को ललचाऊँ, वगैरह वगैरह। अब क्या ये पुष्प ऐसे बोलेगा, फूल ऐसे बोलेगा? नहीं ना। तो वो ऑटोबायोग्राफिकल Poems है। तो ऐसी कहानी में भी जो आप देखते हैं कि मैं ये मैं वहाँ गया, लेखक लिखते हैं, जरूरी नहीं वो वहाँ गया, वो तो एक कहानी। तो ये ऑटोबायोग्राफी है। इन दिस एसे, इस एसे में ही प्रेजेज आवर सिविलाइजेशन, वो हमारे प्रेज करते हैं, प्रशंसा करते हैं हमारे सिविलाइजेशन की, हमारे सभ्यता की। अब एक छोटा सा सवाल मन में उठ सकता है आपके कि ये सिविलाइजेशन यानी सभ्यता क्या होता है, ये मोहनजोदड़ो की सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता, देखिए ये वो क्या था, ठीक है वो फेमस है। सभ्यता किसी भी आज आज जो हम जी रहे हैं, जो हमारा जीने का तरीका है, रहने का तरीका है, खाने का तरीका है, पीने का तरीका है, यही सब तरीका जो है एक समय में, यानी एक पर्टिकुलर टाइम पर, एक ख़ास समय पर किसी समाज के रहने, चलने, उठने, बैठने के तौर तरीकों के ही वास्तव में यदि आप कहेंगे तो सभ्यता कहते हैं, सिविलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। तो हमारे जो ये भारतीय, यहाँ पर ये बात करें पूरे हमारे जो भारत का जो सोसाइटी है <clears throat> जो रहा है पुराने समय से अभी तक पूरे समय की। अब जैसे मोहनजोदड़ो है तो एक खास प्लेस पे, खास जगह पे जब वो था तब की बात है, लेकिन ये पूरे भारतीय सभ्यता जो आज तक की भारत की नॉन सभ्यता है उसके बारे में कहते हैं। गांधी जी इम्फेसाइजेज, गांधी जी जोर डालते हैं, एम्फेसाइज माने जोर डालना। अच्छा लास्ट में मैं इसको एक बार रीडिंग दिलवा दूंगा आप लोगों को कि बहुत लोगों को पढ़ने में याद करने में दिक्कत होगी, तो लास्ट में मैं इसको एक बार पढ़ूंगा, बस केवल इसका प्रोनाउंसिएशन करूंगा, उससे आपको लर्न करने में, याद करने में मदद मिलेगी। तो गांधी जी जोर डालते हैं अस ऑन द पॉइंट, इस पॉइंट पर जोर डालते हैं दैट नो अदर सिविलाइजेशन, कि अन्य कोई भी सभ्यता नहीं कैन कम्पीट, है ना, वो कोई भी सभ्यता नहीं कम्पीट कर सकती है। कम्पीट से ही बनता है कंपटीशन, यानी प्रतिद्वंदिता नहीं कर सकती, बराबरी नहीं कर सकता, किससे, विद द Indian civilization, हमारे भारतीय सभ्यता से। क्यों? Because It gives value to performance, ये जो है वैल्यू देता है किसको, परफॉर्मेंस ऑफ ड्यूटी को, है ना, ड्यूटी के परफॉर्मेंस को ये वैल्यू देता है, यानी और साथ में एंड ऑब्जर्वेंस ऑफ मोरालिटी। तो ड्यूटी, ड्यूटी के परफॉर्मेंस को वैल्यू देता है, इसके अलावा कि मतलब कर्तव्य हमें करने चाहिए, लेकिन साथ में किस चीज़ का है ना ऑब्जर्वेंस होना चाहिए, अनुपालन होना चाहिए, किस चीज़ का, मोरालिटी का। ऐसा नहीं कि जैसे तैसे कमा लो, जैसे तैसे अपनी ड्यूटी करो, नहीं, हमारे हर काम में हमारी मोरालिटी होना चाहिए। It depends more on idealism, ये ज़्यादा जो है वो आदर्शवाद पर डिपेंड करता है रादर देन कि materialistic concept of western civilization. जो हमारी पश्चिमी सभ्यता है, यानी यूरोप की सभ्यता है, अमेरिका की सभ्यता है, वो मटेरियलिस्टिक है। मटेरियलिस्टिक का एग्जैक्ट मीनिंग होता है भौतिकतावादी। अब हो सकता है भौतिकतावादी में भी आपको कन्फ्यूजन हो तो मैं बता दूं, ऐसी सभ्यता, ऐसे लोग जो मटेरियल्स को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, जैसे उनके पास कार हो, बंगला हो, गाड़ी हो, टीवी हो, फ्रिज हो, ये मटेरियलिस्टिक हो गया। हमारे यहाँ क्या कहते हैं, नहीं पहले संस्कार हो, हम बड़ों का आदर करें। आपके पास कार है नहीं है नहीं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपके पास बढ़िया घर है कि नहीं, आपके पास बढ़िया संस्कार होने चाहिए, बढ़िया बोलने आना चाहिए, आप जो भी खाते हो साफ़ सुथरा खाते हो, आपके पास एक साइकिल ही है वो साफ़ सुथरा रखते हो, मतलब कि हमारे हर ड्यूटी में ये है। उसी को हम, तो ये यही फिर से इस लाइन को मैं रिपीट करके पढ़ देता हूँ। ये ज़्यादा इस बात पर डिपेंड करता है रादर देन हो गया कंपैरिजन के लिए कि आइडियलिज्म पे, आदर्शवाद पे, न कि जो पश्चिमी सभ्यता का जो कंसेप्ट है मटेरियलिस्टिक भौतिकतावादी, उस पर नहीं। Our culture has also taught us taught us है ना, हमारे सभ्यता संस्कृति ने, सभ्यता संस्कृति वही हुआ, सभ्यता एक्चुअली जो वो पूरा प्लेस है और कल्चर वो हो गया, संस्कृति वो हो गया जो उसमें एक, जो क्रियाकलाप होती है। तो हमारे क्रियाकलाप ने हमें सिखाया क्या, सेल्फ डिनायल, स्वत्याग, unlike the self indulgence of the western civilization. Comparison वहीं से किया है, जो वेस्टर्न सिविलाइजेशन है वो सेल्फ इंडल्जेंस, स्वविलास, भैया अपना काम बनता बाहर में जाए जनता। हालांकि आज थोड़े से परिवर्तन हमारे देश में भी हो रहे हैं, लेकिन फिर भी आज भी काफ़ी हद तक ऐसा नहीं है कि हम जो काम कर रहे हैं उससे और किसी का भला होगा या नहीं, उससे किसी को नुकसान तो नहीं, लेकिन उन लोगों में किसी को कुछ मेरा फ़ायदा हो रहा है, हो गया, है ना। तो उससे अनलाइक, लाइक माने समान, लेकिन यहाँ अनलाइक असमान है कि हमारे में सेल्फ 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 डिनायल है, यानी स्वत्याग है, अपना त्याग करके भी दूसरों के हमको ये करें, लेकिन वहाँ है सेल्फ इंटेलिजेंस यानी स्वविलास। तो वेस्टर्न सिविलाइजेशन का which can go to any length, वो किसी भी हद तक, यहाँ लेंथ माने हद तक, लंबाई तक, यानी कि for their physical and materialistic comforts. आज भी हमारे देश में भी, हमारे समाज में कुछ लोग हैं जो अपने फ़ायदे के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, लेकिन नहीं, हमारा भार, हमारी भारतीय सभ्यता ऐसा हमें नहीं सिखाती है। Self satisfaction and self denial, यानी आत्मसंतुष्टि, अपना संतुष्टि है ना, कि हम जो काम करें उससे संतुष्टि, और ये स्वत्याग है, is what our Indian culture rest upon. ये हमारा जो है इंडियन कल्चर इसी पर रेस्ट करता है, यानी डिपेंड करता है। दो चीज़ मुख्य मुख्य बात है किस चीज़ पर, तो ये ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन होता हो सकता है, सेल्फ सेटिस्फेक्शन यानी आत्मसंतुष्टि और सेल्फ डिनायल स्वत्याग, ठीक है। लास्ट है आपका, और वो कहता है कि गांधी जी टेक्स प्राइड, गांधी जी जो है वो गर्व महसूस करते हैं इन आवर कल्चर, हमारे कल्चर में, एंड सिविलाइजेशन सभ्यता में, and says that it has stood, और ये कहते हैं कि ये खड़ा रहा है, स्टैंड से स्टूड बना, and pass the test of time, ये समय के जो टेस्ट में जो है वो एकदम खड़ा रहा और पास किया है। इसलिए जो आप Hinglish summary है जो मैंने कहा था वो जब आप पढ़ेंगे तो उसमें सब दिया हुआ कैसे रोम की सभ्यता नष्ट हो गई होगी, लेकिन हमारा कैसे करा, तो ये तो चूँकि पाँच नंबर वाले के लिए छोटा सा समरी था इसलिए। चलिए एक बार मैं इसकी रीडिंग दे देता हूँ जिससे कि आपको लर्न करने में सुविधा हो, याद करने में सुविधा हो। तो यहाँ Indian civilization and culture is a didactic essay. It is an extract from Gandhiji's autobiography. In this essay, he praises our civilization. Gandhiji emphasizes, emphasizes on the point that no other civilization can compete with the Indian civilization because it gives value to performance, performance of duty and observance, observance of morality. Uh, it depends it depends more on idealism, idealism rather than materialistic, materialistic concept of the West of Western civilization. Our culture has also taught us self-denial, unlike the self-indulgence of the Western civilization, which can go to any length for their physical and materialistic comforts. Self-satisfaction and self-denial is what our Indian culture rests, rests upon. Gandhiji uh, takes pride in our culture and civilization and says that it has stood and passed the test of time. इस प्रकार से हमारा यहाँ पर समाप्त हो गया। यदि आप चैनल पर नए हैं या चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको मिलता है बिहार बोर्ड के क्लास 11 और 12 और साथ में CBSE के एनसीईआरटी इंग्लिश बुक के क्लास 7, 8, 9, 10 और 11 और 12 और साथ में Gulmohar reader part 6, 7 and 8 के इंग्लिश सब्जेक्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन मिलता है। तो इनमें से किसी भी क्लासेस में आप पढ़ते हैं या पढ़ाते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल में ऑल को प्रेस कर दें, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज़ आपको ढूंढने में आसानी हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ना पसंद आए तो बेशक डिसलाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day.